Good morning students. Today we are going to do our next lesson Golu grows a nose. Golu इसमें एक लिटिल एलिफेंट है, तो स्टार्ट करते हैं। Long long ago the elephant had no trunk. कहता बहुत समय पहले की बात है कि एलिफेंट के ट्रंक यानी सूंड नहीं हुआ करती थी। He had only a bulgy nose. उसकी बस एक मोटी सी एक नाक हुआ करती थी। एज बिग एज बूट, हमारे बूट की तरह। He could wiggle it from side to side, तो वो इसको हिला सकता था side side to side, but he couldn't pick up things with it, पर वो इससे चीज़ें नहीं उठा सकता था। There was a baby elephant called Golu. मतलब वहाँ पे एक गोलू नाम का एक छोटा सा एलिफेंट था। There was a baby, he too had no trunk, उसकी भी सूंड नहीं थी, but only a bulgy nose, उसके साथ भी सेम वही बल्जी नोज थी उसकी। As small as a boot, boot की तरह। Golu was full of questions. Golu के पास बहुत सारे क्वेश्चन होते थे पूछने के लिए हमेशा। He asked his tall aunt, वो अपनी आंटी से पूछता था, the ostrich, ostrich होता है शुतुरमुर्ग, उससे पूछता था why don't you ever fly like other birds. वो पूछता था भी तुम ओस्ट्रिच को भी तुम दूसरे बर्ड्स की तरह क्यों नहीं उड़ पाती। Then he asked his tall uncle, फिर वो अपने टॉल अंकल से पूछता जिराफ से, what makes you your skin so spotty, तुम्हारी स्किन इतनी स्पॉटी कैसे है, इस पे स्पॉट्स कैसे हैं। He asked his huge uncle the hippo hippopotamus, hippo वो होता है ये पानी वाला जो पानी में रहता है ना, घोड़ा बोलते हैं, पानी वाला घोड़ा, hippopotamus. Why are your eyes always so red, तुम्हारी आंखें हमेशा लाल क्यों रहती हैं। He asked his hairy uncle the baboon, baboon एक मंकी होता है, उनसे पूछता था, हेरी अंकल से पूछता था, why do melon taste like melons, भी मेलन्स का टेस्ट मेलन्स की तरह क्यों होता है, ये मेलन फ्रूट होता है ना, तरबूज को बोलते हैं। The ostrich, the giraffe, the hippopotamus and the baboon had no answer, इनके पास कोई आंसर नहीं होता था टू गोलू क्वेश्चंस, गोलू के क्वेश्चन के लिए। Golu is a naughty baby they said, वो कहते थे भी गोलू तो एक बड़ा शरारती बच्चा है। They said he asked such difficult questions, वो कितने मुश्किल क्वेश्चंस पूछता है। One day Golu met the myna bird sitting in the middle of a bush. एक बार गोलू क्या होता है, मैना से मिलता है जो कि झाड़ियों के बीच में बैठी होती है। वो उससे पूछता है why does the crocodile have, sorry what does the crocodile have for dinner, क्रोकोडाइल डिनर में क्या खाते हैं, यानी वो क्या खाते हैं? The myna said go to banks of the great grassy Limpopo river and find out. कहती वहाँ जाओ, लिम्पोपो रिवर के पास ग्रासी लैंड है, वहाँ पे जाओ और पता करो। Golu went home. He took a hundred sugar canes. उसने गोलू घर जाता है और हंड्रेड शुगर केन, यानी शुगर केन होता है गन्ना, गन्ने खाता है। फिफ्टी डजन बनानास, फिफ्टी पचास दर्जन केले खाता है एंड ट्वेंटी फाइव मेलन्स और पच्चीस तरबूज खाता है। Then he said to his family good bye. फिर वो अपनी फैमिली से कहता है good bye, I am going to the great grassy Limpopo river. वो काफ़ी दूर होगी वहाँ से, तो कहता है मैं वो लिम्पोपो रिवर के पास जा रहा हूँ। I will find out what the crocodile has for dinner. और मैं पता करूँगा भी क्रोकोडाइल क्या खाते हैं डिनर में। He had never seen a crocodile. उसने कभी असल में क्रोकोडाइल देखा ही नहीं था गोलू ने। And he didn't know what one looked like. और ना उसको पता था ये दिखते कैसे हैं। He met a python and asked him. Python ये आप फिगर में देख रहे हैं, पाइथन क्या होता है। Have you ever seen a crocodile? Python सांप से पूछता है भाई तुमने कभी क्रोकोडाइल देखा है? What does he look like? कैसा दिखता है वो? What does he have for dinner? Dinner में क्या खाता है? The python uncoiled himself. Python अब जो लिपटा पड़ा था उसके ब्रांच के साथ, अनकॉइल्ड करता है अपने आप को और फिर कुछ नहीं बोलता, said nothing. Golu politely helped him to coil around the branch again and said good bye to him. Golu उसकी हेल्प करता है दोबारा से कोयल करने में, लिपटने में उसके, और वहाँ फिर उसको बाय करके चला जाता है। गोलू मूव्ड ऑन। गोलू अब चलता जाता है, ईटिंग शुगर केन्स, गन्ना खाते, बनाना और melons. After a few days he reached the very edge of the great grassy Limpopo river. थोड़े दिनों में वो, मतलब डिस्टेंस काफ़ी होता है, तो थोड़े दिनों में वहाँ पे वो लिम्पोपो रिवर पे पहुँच जाता है। On the bank of the river he saw a long of log of wood. वहाँ पे वो लकड़ियों का लॉग देखता है, एक <clears throat> log होता है गट्ठा जैसे लकड़ियों का। It was really the crocodile who winked at him. अब क्या है, वहाँ पे एक क्रोकोडाइल होता है, वो उसको देखता है। Excuse me said Golu. Golu उसको कहता है excuse me, have you ever seen a crocodile? क्या तुमने कभी क्रोकोडाइल देखा है? The crocodile winked again. वो फिर पलकें झपकता है and lifted half his tail out of the mud. अपनी पूंछ आधी निकालता है मड में, कीचड़ में से। कम here little one, इधर आओ छोटे, सेड the crocodile. Crocodile बोलता है why do you ask such question? तुम ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछते हो? गोलू कहता है I want to know, मैं जानना चाहता हूँ। कम क्लोज, पास आओ, little one, for I am the crocodile, मैं ही क्रोकोडाइल हूँ। And he shed Crocodile tears to show it was quite true. फिर वो मगरमच्छ के अपने यानी आँसू बहाता है मगरमच्छ, ये दिखाने के लिए वो सच में रो रहा है। गोलू वॉज अफ्रेड, गोलू डर जाता है। But he sat down on the bank and said, पर वो किनारे पे बैठ जाता है और बोलता है you are the very person I was looking for, मैं तुम्हारी ही तलाश कर रहा था। लुकिंग फॉर होता है तलाश करना, किसी की ढूंढना। Please tell me what have you for dinner, पर आप मेरे को ये बताइए भी आप क्या खाते हैं डिनर में। कम here little one, इधर आओ छोटे। I will whisper the answer to you said the crocodile. Whisper होता है फुसफुसाहट करके बताना, कान में बताते हैं ना हम, तो कहता मैं विस्पर करके तुमको आंसर बताऊंगा। Golu put his head down close to the crocodile snout and the crocodile caught him by the nose. अब गोलू जैसे ही आगे होता है बात सुनने के लिए तो क्रोकोडाइल क्या करता है, गोलू की नोज को पकड़ लेता है। I think said the crocodile, crocodile कहता है today a baby elephant will be my dinner. कहता है आज मेरे ख्याल से जो मेरा डिनर है ना वो कौन बनेगा, बेबी एलिफेंट बनेगा। Let me गो, मुझे जाने दो। You are hurting मी, तुम मुझे चोट पहुंचा रहे हो। Mister crocodile screamed Golu, Golu चिल्लाता है, स्क्रीमिंग करता है। The python who had been quietly following Golu, अब वो जो पाइथन सांप था जो जिसे गोलू पहले मिला था वो उसके पीछे पीछे आ रहा होता है गोलू के। Came to the bank and said, वो रिवर के किनारे आता है, बैंक किनारे को बोलते हैं। If you don't pull as hard as you can, अगर तुम इतना मतलब पूरा जोर लगा के अगर नहीं खींच तो क्या है, कहता है अगर तुम पूरा जोर लगा के नहीं खींचते तो क्रोकोडाइल तुम्हें ड्रैग कर लेगा स्ट्रीम में, नदी में ड्रैग यानी घसीट लेगा तुमको, तुम भी जोर लगा के अपने आप को पीछे खींचो। Golu sat back on his little haunches and pulled and pulled. The crocodile slipped into the water, making it all creamy with great sweeps to his tail, and he also pulled and pulled. अब गोलू क्या होता है, <clears throat> पीछे की तरफ अपने आप को खींचता है, और क्रोकोडाइल है वो उसको अंदर जो वाटर की तरफ खींचता है पूरा जोर लगा के, और दोनों अप, मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे को पुल करते हैं, खींचते हैं। Then the python coiled himself round Golu stomach. अब पाइथन जो सांप होता है वो गोलू के पेट पे ऐसे रैप हो जाता है, लिपट जाता है। Let's pull harder, जोर लगाओ करता है। Golu dug in all his four legs in the mud and pulled. Golu क्या करता है, अपनी टांगे मड के अंदर, कीचड़ के अंदर, ऐसे मिट्टी के अंदर धंसा देता है और अपने आप को पीछे ताकि पकड़ बनी रहे खींचता है। The nose kept on stretching, अब नाक उसकी खींचती जाती है, स्ट्रेच होती जाती है क्योंकि मगरमच्छ ने पकड़ रखी होती है। At each pull the nose grew longer and longer and it hurts Golu. अब नाक जैसे जैसे खींची जाती है तो उसको नाक लंबी भी होती जाती है और गोलू को दर्द भी बहुत होता है, हर्ट होता है गोलू।
The nose was now five feet long. अब उसकी जो नाक होती है यानी सूंड होती, सूंड बन जाती है, वो पाँच फुट की हो जाती है। But it was free at last, पर लास्ट में गोलू फ्री हो जाता है। Golu sat down with his nose wrapped up in big banana leaf. Golu क्या है, वहाँ बैठ जाता है। बनाना ट्रीज के ना पत्ते होते हैं, जो बड़े बड़े पत्ते होते हैं, उसको अपने वहाँ लपेट के, and hung it in the great grassy Limpopo river to cool. और उसको खींच के फिर वो क्या करता है, कूल करने की कोशिश करता है लिम्पोपो रिवर के अंदर नाक को। Golu sat there for two days waiting for his nose to cool and to shrink. Golu वहाँ बैठा रहता है, नाक को पानी में भिगोई के भिगो के रखता है और वेट करता है कि उसकी नाक श्रिंक हो जाए, सिकुड़ जाए, छोटी हो जाए। It grew cool, ठंडी तो हो जाती है नाक, बट it didn't shrink, पर वो छोटी नहीं होती, सिकुड़ नहीं पाती। At the end of the second day, दूसरा दिन का जब अंत हो जाता है, अ फ्लाई केम, एक मक्खी आती है वहाँ और stung Golu on the shoulder, Golu को कंधे पे काट लेती है। Golu lifted his long nose, अब गोलू की जो लंबी नाक हो गई थी, जो सूंड बन गई थी, वो उठाता है and with it hit the fly dead, और उसको मक्खी को मार देता है। Advantage number one, hissed the python. अब जो सांप होता है, जो पाइथन, वो कहता है पहला फ़ायदा तेरी लंबी सूंड का, नाक जो लंबी हुई है। You couldn't have done it with a small nose, अगर तेरी नाक लंबी ना होती, छोटी होती पहले की तरह, तो तुम ये काम नहीं कर पाते। Try and eat a little now, अब थोड़ा बहुत खा लो। Golu put on out his trunk and plucked a large bundle of grass. Golu क्या करता है, वहाँ पे एक लार्ज बड़ा सारा एक ग्रास का बंडल सा बना होता है। He dusted it against his four legs and stuffed it into his mouth, वो फिर उसको उठा के खा लेता है। Advantage number two, hissed the python. Hiss क्या होता है, ये जो सांप वगैरह होते हैं इनका साउंड होता है हिस। तो कहता है फ़ायदा, एडवांटेज यानी फ़ायदा, कहता है फ़ायदा नंबर दो भी, you couldn't have done it with the small nose, तुम इसको छोटी नाक से नहीं कर सकते थे। Don't you think the sun is too hot now, क्या तुम्हें नहीं लगता कि अब बहुत गर्मी हो गई है। Golu scooped up some mud from the bank and slapped it slapped it on his head. Golu क्या करता है, सूंड से अपना वो जो मड पड़ा होता है रिवर के पास, जो ठंडा ठंडा कीचड़ सा होता है, उसको उठा के सिर पे डाल लेता है। Advantage number three, hissed the python. Python कहता है तीसरा फायदा, you couldn't have done it with a small nose. तीसरा फायदा भी, ये काम भी तुम अपनी छोटी नोज से नहीं कर सकते थे। Thank you mister Python, said Golu gratefully. अब पाइथन को गोलू क्या करता है, थैंक यू बोलता है। I will remember all this, कहता है मैं ये सब याद रखूंगा, गोलू बोलता है। And now I will go back to my family, अब मैं मेरे घर वापस जाऊंगा। तो ये स्टोरी है students, Golu grows a nose. Grows होता है यानी बड़ा हो जाना, ग्रो ग्रो अप होते ना, तो Golu grows a nose, Golu का नोज जैसे बढ़ गया। तो ये स्टोरी थी। I hope you understand the story. Okay, bye bye.